Artistic Vipes समीति द्वारा राइवपुर के घासिता संग्र राले में पेंटिंग एक्जिविशन लगाए गई आपको बता दे कि Artistic Vipes का अर्थ कला की तरंगे होती है स्वतंत्रता दिवस के पावन पर उपर आर्टिस्टिक वाइप्स द्वारा दो दिवसिये प्रदर्शनी का आयोजन किया गया है जिसमें लगबग 800 पेंटिंग लगाए गई है जो 2 साल के छोटे बच्चों से लेकर 106 साल की व्रद्धा की पेंटिंग प्रदर्शनी में शामिल है इन पेंटिंग्स की खासियत यह है कि यह पेंटिंग्स दिव्यांग बच्चों से लेकर व्रत्य आश्रम में रह रहे हैं बुजुर्गों द्वारा उकेरी गई हैं संस्था की अध्यक्षित त्रिप्ति लूनिया ने जानकारी देते हुए कहा कि पिछले 15 वर्सों से वो आर्ट से जुड़ी हुई हैं त्रिप्ति की माने तो पेंटिंग करना एक जुनून है जिसमें अपनी सोच को तस्वीरों में उकेरा जाता है इस एक्जिविशन में लगाई गई सभी पेंटिंग, सभी आयू वर्गों द्वारा बनाई गई हैं सभी पेंटिंग एक संदेश देती हुई नजर आ रही हैं जिसमें सुतंतिता दिवस की जलक भी दिखाई दे रही है हम आर्ट ग्यालरी घासदर संदाले में एक्जिविशन लगाया है उन सारे बच्चों को सिखा कर जिनको प्लाटफॉं में ही मता है जिनकी प्रतिवा को निखाने के लिए हमने प्रयास चार वश पहले शुरू किया था और आज हमारे पास टोटल ए हंड Kagkar पेंटिक्स है जिसको और उन आ लोर्ण प्रृइक कीया है और रृइबट के जितने वृद्धा आश्रम है इस बार हम उन बच्चों से भी बनवाया है और ये मेरी टीम है, इन लोगों ने पिछले एक हफ़ते में बहुत मेहनद की है और उसका नतीज़ा आ जाते से हैं। मुझे पेंटिंग बनाने की प्रेगना तो मेरी मम्मा से लिए और मैं लास्ट 15 यह से पेंटिंग बनाया है। गासिदा संग्रहालाय में लगाई हुई सभी पेंटिंग अपने आप में बहुत ही शांदार है। कहा जाता है कि कुछ सीखने और कुछ कर गुजरने की ललक की कोई उम्र नहीं होती। सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें 106 साल की व्रद्दा द्वारा बनाई गई पेंटिंग भी लोगों को देखने को मिलेगी। ऐसे ही विभिने प्रकार की पेंटिंग दर्शकों को देखने को मिलेंगी। Bureau Report, देश टीवी